नमस्कार दोस्तों, Education 24 में आपका स्वागत है। दोस्तों आज का वीडियो आप सभी के लिए बहुत ही खास होने वाला है, क्योंकि आज के इस वीडियो में हम लोग जानेंगे कि ba परीक्षा में कितना नंबर आने पे पास होते हैं, कितना नंबर आने पे फेल होते हैं और कितना नंबर आने पे बैक लगता है। पूरा डिटेल में इस वीडियो के अंदर हम लोग जानेंगे। तो आइए देर न करते हुए वीडियो को शुरू करते हैं और जानते हैं। दोस्तों सबसे पहले हम लोग ये जानेंगे कि ba परीक्षा में अगर पास होना है तो ba परीक्षा में पास होने के लिए कितना नंबर लाना होगा। तो दोस्तों मैं आपको बता दूँ कि अगर आप ba परीक्षा में पास होना चाहते हैं तो ba परीक्षा में पास होने के लिए आपको 100% में से 36% नंबर लाना होगा। यानी कि अगर आपका 100 नंबर का पेपर होता है तो आपको पास होने के लिए 100 में से 36 नंबर लाना होगा। अगर आपका 80 नंबर का पेपर होता है तो आपको पास होने के लिए 80 में से 29 नंबर लाना होगा। अगर आपका 75 नंबर का पेपर होता है तो आपको पास होने के लिए 75 में 27 नंबर लाना होगा। और अगर आपका 50 नंबर का पेपर होता है तो आपको पास होने के लिए 50 में से 18 नंबर लाना होगा। यानी कि आपका पेपर चाहे 100 नंबर का हो, चाहे 80 नंबर का हो, चाहे 75 नंबर का हो, चाहे 50 नंबर का हो, अगर आपको ba परीक्षा में पास होना है तो बस आपको एक बात याद रखना होगा कि आपका जितने भी नंबर का पेपर होता है आपको उसमें से 36% नंबर लाना होगा। यानी कि 100 नंबर का पेपर होता है तो 100 का 36% यानी कि 36 नंबर लाना होगा। अगर आपका 80 नंबर का पेपर होता है तो आपको 80 का 36% यानी कि 29 नंबर लाना होगा। अगर आपका 75 नंबर का पेपर होता है तो आपको 75 का 36% यानी कि 27 नंबर लाना होगा। और अगर आपका 50 नंबर का पेपर होता है तो आपको 50 का 36% यानी कि 18 नंबर लाना होगा। दोस्तों ये तो हम लोगों ने जान लिया कि ba परीक्षा में पास होने के लिए कितना नंबर लाना होगा। अब आगे दोस्तों हम लोग रिजल्ट के माध्यम से जानेंगे कि ba परीक्षा में किस सब्जेक्ट पे कितना नंबर आने पे पास होते हैं, किस सब्जेक्ट पे कितना नंबर आने पे फेल होते हैं और किस सब्जेक्ट पे कितना नंबर आने पे बैक लगता है, सब कुछ हम रिजल्ट के माध्यम से जानेंगे। तो आइए बिना किसी देरी के हम लोग शुरू करते हैं और रिजल्ट के माध्यम से जानते हैं। यहाँ पे दोस्तों आप देख सकते हैं आपके सामने पहला रिजल्ट आया है। यहाँ पे दोस्तों आप देख सकते हैं कि आपका 3 सब्जेक्ट का पेपर हुआ है, हिस्ट्री, पॉलिटिकल साइंस और हिंदी लिटरेचर। यहाँ पे दोस्तों फर्स्ट सेमेस्टर, सेकेंड सेमेस्टर दोनों सेमेस्टर में आपका 100-100 नंबर का पेपर हुआ है। तो यहाँ पे दोस्तों हिस्ट्री की बात की जाए तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि हिस्ट्री के अंदर आपका फर्स्ट सेमेस्टर में 100 में से 58 नंबर आया है और सेकेंड सेमेस्टर में 100 में से 54 नंबर आया है। यानी कि हिस्ट्री के अंदर आपका दोनों सेमेस्टर में पासिंग नंबर आया है। क्योंकि मैंने आपको पहले बता दिया कि अगर आपका 100 नंबर का पेपर होता है तो 100 नंबर का 36% यानी कि 36 नंबर आपको पास होने के लिए लाना होगा, जबकि यहाँ पे 58 नंबर है फर्स्ट सेमेस्टर में और 54 नंबर है सेकेंड सेमेस्टर में। यानी कि हिस्ट्री के अंदर आपका दोनों सेमेस्टर में 36 नंबर से ऊपर आया है, इसलिए हिस्ट्री के अंदर आपका दोनों सेमेस्टर में पासिंग नंबर आया है। अब पॉलिटिकल साइंस की बात की जाए तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि पॉलिटिकल साइंस के अंदर आपका फर्स्ट सेमेस्टर में 100 में से 36 नंबर आया है और सेकेंड सेमेस्टर में भी आपका 100 में से 36 नंबर ही आया है। यानी कि पॉलिटिकल साइंस के अंदर भी आपका दोनों सेमेस्टर में पासिंग नंबर आ गया है, क्योंकि दोनों सेमेस्टर में आपका 36 नंबर आ गया है।
अब हिंदी लिटरेचर की बात की जाए तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि हिंदी लिटरेचर के अंदर आपका फर्स्ट सेमेस्टर में सौ में से छत्तीस नंबर आया है और सेकेंड सेमेस्टर में सौ में से पचास नंबर आया है। यानी कि हिंदी के अंदर भी आपका दोनों सेमेस्टर में पासिंग नंबर आ गया है, क्योंकि दोनों सेमेस्टर में आपका छत्तीस नंबर से ऊपर आया है। और फाइनल रिजल्ट की बात की जाए तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि पार्ट वन में दो सौ नब्बे है, पार्ट टू में दो सौ अस्सी है, पार्ट थ्री में दो सौ सत्तर है। और यहाँ पे ग्रांड टोटल की बात की जाए तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि आठ सौ चालीस है। और यहाँ पे रिजल्ट की बात की जाए तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि पास दिखा रहा है। अब दोस्तों यहाँ पे पास क्यों दिखा रहा है, ध्यान समझिए। यहाँ पे दोस्तों आप देख सकते हैं कि यहाँ पे दोस्तों इसका तीनों सब्जेक्ट के अंदर, यानी कि हिस्ट्री के अंदर, पॉलिटिकल साइंस के अंदर और हिंदी के अंदर, इसका तीनों सब्जेक्ट के अंदर दोनों सेमेस्टर में छत्तीस नंबर आया है या फिर छत्तीस नंबर से ऊपर आया है। यानी कि तीनों सब्जेक्ट में दोनों सेमेस्टर में इसका पासिंग नंबर आया है, छत्तीस नंबर से ऊपर आया है। इसलिए दोस्तों यहाँ पे पासिंग नंबर आने की वजह से यहाँ पे इसको पास किया गया है। तो इस बात को याद रखिएगा दोस्तों कि अगर आपका किसी भी सब्जेक्ट में कितना भी सब्जेक्ट का पेपर होता है, कितने भी सेमेस्टर में पेपर होता है, अगर आपका सभी सेमेस्टर में अगर आपका सौ परसेंट का छत्तीस परसेंट नंबर आया है, यानी कि जितने नंबर का पेपर होता है अगर मार्क्स का छत्तीस परसेंट नंबर आया है तो वहाँ पे दोस्तों आपको पास कर दिया जाएगा। अब दोस्तों आगे बढ़ते हैं और दूसरे को देखते हैं। यहाँ पे दोस्तों आप देख सकते हैं आपके सामने दूसरा रिजल्ट आया है। यहाँ पे दोस्तों आप देख सकते हैं कि आपका तीन सब्जेक्ट का पेपर हुआ है, पॉलिटिकल साइंस, सोशोलॉजी और ज्योग्राफी। यहाँ पे दोस्तों पॉलिटिकल साइंस और सोशोलॉजी के अंदर आपका दोनों सेमेस्टर में सौ सौ नंबर का पेपर हुआ है और ज्योग्राफी के अंदर आपका दोनों सेमेस्टर में पचहत्तर पचहत्तर नंबर का पेपर हुआ है और ज्योग्राफी के अंदर आपका प्रैक्टिकल भी हुआ है। यहाँ पे दोस्तों पॉलिटिकल साइंस की बात की जाती है, यहाँ पे दोस्तों आप देख सकते हैं कि पॉलिटिकल साइंस के अंदर आपका फर्स्ट सेमेस्टर में सौ में से बावन नंबर आया है और सेकेंड सेमेस्टर में सौ में से चौहत्तर नंबर आया है। यानी कि पॉलिटिकल साइंस के अंदर आपका फर्स्ट सेमेस्टर, सेकेंड सेमेस्टर दोनों सेमेस्टर में आपका पासिंग नंबर आया है, क्योंकि मैंने आपको पहले बता दिया कि अगर आपका सौ नंबर का पेपर होता है तो आपको पास होने के लिए सौ में से छत्तीस नंबर लाना होगा, जबकि फर्स्ट सेमेस्टर में बावन नंबर आया है, सेकेंड सेमेस्टर में चौहत्तर नंबर आया है, यानी कि दोनों सेमेस्टर में आपका छत्तीस नंबर से ऊपर आया है, इसलिए पॉलिटिकल साइंस के अंदर आपका दोनों सेमेस्टर में पासिंग नंबर आया है। अब सोशोलॉजी की बात की जाए तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि सोशोलॉजी के अंदर आपका फर्स्ट सेमेस्टर में सौ में से आठ नंबर आया है और सेकेंड सेमेस्टर में सौ में से बावन नंबर आया है। यानी कि सोशोलॉजी के अंदर आपका फर्स्ट सेमेस्टर में पासिंग नंबर नहीं आया है, क्योंकि फर्स्ट सेमेस्टर में आपका छत्तीस नंबर से कम है, जबकि सेकेंड सेमेस्टर में आपका पासिंग नंबर आया है, क्योंकि सेकेंड सेमेस्टर में आपका छत्तीस नंबर से ऊपर है। तो यहाँ पे दोस्तों सोशोलॉजी के अंदर आपका फर्स्ट सेमेस्टर में पासिंग नंबर नहीं आया है। अब ज्योग्राफी की बात की जाए तो यहाँ पे दोस्तों आप देख सकते हैं कि ज्योग्राफी के अंदर आपका फर्स्ट सेमेस्टर में पचहत्तर में से अठारह नंबर आया है और सेकेंड सेमेस्टर में पचहत्तर में से बीस नंबर आया है। तो यहाँ पे दोस्तों मैंने आपको पहले बता दी कि अगर आपका पचहत्तर नंबर का पेपर होता है तो आपको पास होने के लिए सत्ताईस नंबर लाना होगा, जबकि दोस्तों यहाँ पे केवल अठारह नंबर आया है और यहाँ पे केवल बीस नंबर आया है। यानी कि ज्योग्राफी के अंदर आपका दोनों सेमेस्टर में सत्ताईस नंबर से कम आया है, यानी कि यहाँ पे आपका दोनों सेमेस्टर में पास नंबर नहीं आया है ज्योग्राफी के अंदर। और यहाँ पे दोस्तों जो ज्योग्राफी के अंदर प्रैक्टिकल हुआ है, अगर प्रैक्टिकल की बात की जाए तो यहाँ पे दोस्तों आप देख सकते हैं कि ज्योग्राफी के अंदर प्रैक्टिकल में तिरालीस नंबर मिला है, यानी कि ज्योग्राफी के अंदर आपका पासिंग नंबर मिला है। तो यहाँ पे दोस्तों फाइनल रिजल्ट की बात की जाए तो यहाँ पे दोस्तों आप देख सकते हैं कि पार्ट वन के अंदर दो सौ अड़सठ है, पार्ट टू में दो सौ बयासी है, पार्ट थ्री में दो सौ है और यहाँ पे ग्रांड टोटल की बात की जाए तो यहाँ पे दोस्तों आठ सौ सत्ताईस है और रिजल्ट की बात की जाए तो यहाँ पे दोस्तों आप देख सकते हैं कि फेल दिखा रहा है। अब दोस्तों यहाँ पे फेल के दिखा रहा है, ध्यान समझिए। यहाँ पे दोस्तों आप देख सकते हैं कि यहाँ पे दोस्तों इसका सोशोलॉजी के अंदर फर्स्ट सेमेस्टर में पासिंग नंबर नहीं आया है और ज्योग्राफी के अंदर इसका दोनों सेमेस्टर में पासिंग नंबर नहीं आया है, यानी कि इसका दो सब्जेक्ट के मिलाकर के तीन सेमेस्टर में पासिंग नंबर आने की वजह से यहाँ पे इसको फेल किया गया है। तो इस बात को याद रखिएगा दोस्तों कि अगर आपका कितने भी सब्जेक्ट का पेपर होता है, अगर आपका तीन सब्जेक्ट का पेपर होता है, दोनों सेमेस्टर में पेपर होता है और साथ ही साथ अगर आपका प्रैक्टिकल भी होता है और उस कंडीशन में दोस्तों अगर आपका दो सब्जेक्ट के मिलाकर के तीन सेमेस्टर में पासिंग नंबर नहीं आता है तो उस कंडीशन में दोस्तों आपको फेल कर दिया जाएगा। अगर यहाँ पे दोस्तों इसका सोशोलॉजी के अंदर पासिंग नंबर आया होता है और यहाँ पे इसका जियोग्राफी के अंदर दोनों सेमेस्टर में पासिंग नंबर नहीं आया होता है तो इस कंडीशन में दोस्तों यहाँ पे इसका बैक लगता है, इसको फेल नहीं किया जाता। लेकिन तीन सेमेस्टर में पासिंग नंबर आने की वजह से यहाँ पे इसको फेल किया गया है। इस बात की याद रखिएगा कि अगर आपका दो सब्जेक्ट का मिलाकर के तीन सेमेस्टर में पासिंग नंबर नहीं आता है तो उस कंडीशन में दोस्तों आपको फेल कर दिया जाएगा। अब आगे बढ़ते हैं और तीसरे रिजल्ट को देखते हैं। यहाँ पे दोस्तों आप देख सकते हैं आपके सामने तीसरा रिजल्ट आया है। यहाँ पे दोस्तों आप देख सकते हैं कि आपका तीन सब्जेक्ट का पेपर हुआ है, हिस्ट्री, पॉलिटिकल साइंस और पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन। यहाँ पे दोस्तों फर्स्ट सेमेस्टर, सेकंड सेमेस्टर दोनों सेमेस्टर में आपका सौ सौ नंबर का पेपर हुआ है। यहाँ पे दोस्तों हिस्ट्री की बात की जाए तो यहाँ पे दोस्तों आप देख सकते हैं कि हिस्ट्री के अंदर आपका फर्स्ट सेमेस्टर में सौ में से चौवन नंबर आया है और सेकेंड सेमेस्टर में सौ में से पचास नंबर आया है। यानी कि हिस्ट्री के अंदर आपका फर्स्ट सेमेस्टर, सेकेंड सेमेस्टर दोनों सेमेस्टर में पासिंग नंबर आया है, क्योंकि मैंने आपको पहले बता दी कि अगर आपका सौ नंबर का पेपर होता है तो आपको पास होने के लिए छत्तीस नंबर ही लाना होगा। तो यहाँ पे फर्स्ट सेमेस्टर में चौवन नंबर है, सेकंड सेमेस्टर में पचास नंबर है, यानी कि हिस्ट्री के अंदर आपका दोनों सेमेस्टर में पासिंग नंबर आया है। अब पॉलिटिकल साइंस की बात की जाए तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि पॉलिटिकल साइंस के अंदर आपका फर्स्ट सेमेस्टर में सौ में से बीस नंबर आया है और सेकंड सेमेस्टर में सौ में से चालीस नंबर आया है। यानी कि पॉलिटिकल साइंस के अंदर आपका फर्स्ट सेमेस्टर में पासिंग नंबर नहीं आया है, क्योंकि दोस्तों यहाँ पे आपका छत्तीस नंबर से कम है, जबकि सेकेंड सेमेस्टर में आपका पासिंग नंबर आया है, क्योंकि सेकेंड सेमेस्टर में आपका छत्तीस नंबर से ऊपर है। अब पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन की बात की जाए तो यहाँ पे दोस्तों आप देख सकते हैं कि फर्स्ट सेमेस्टर में सौ में से अंठावन नंबर आया है और सेकेंड सेमेस्टर में सौ में से चौंसठ नंबर आया है। यानी कि पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन के अंदर आपका दोनों सेमेस्टर में पासिंग नंबर आया है, क्योंकि दोनों सेमेस्टर में आपका छत्तीस नंबर से ऊपर आया है। अब फाइनल रिजल्ट की बात की जाए तो यहाँ पे दोस्तों आप देख सकते हैं कि पार्ट वन में दो सौ चौरानवे है, पार्ट टू में दो सौ छियानवे है, पार्ट थ्री में दो सौ छियासी है और यहाँ पे दोस्तों ग्रांड टोटल की बात की जाए तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि आठ सौ छिहत्तर है और यहाँ पे रिजल्ट की बात की जाए तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि सप्लीमेंट्री दिखा रहा है, यानी कि यहाँ पे बैक लगा है। अब दोस्तों यहाँ पे बैक क्यों लगा है ध्यान समझिए। यहाँ पे दोस्तों आप देख सकते हैं कि यहाँ पे दोस्तों इसका हिस्ट्री के अंदर दोनों सेमेस्टर में पासिंग नंबर आया है और पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन के अंदर भी इसका दोनों सेमेस्टर में पासिंग नंबर आया है, यानी कि इसका दो सब्जेक्ट के अंदर दोनों सेमेस्टर में पासिंग नंबर आया है, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन पॉलिटिकल साइंस के अंदर देखेंगे तो यहाँ पे इसका पॉलिटिकल साइंस के अंदर फर्स्ट सेमेस्टर में पासिंग नंबर नहीं आया है, यानी कि फर्स्ट सेमेस्टर में छत्तीस नंबर से कम आया है। तो यहाँ पर दोस्तों इसके फर्स्ट सेमेस्टर में छत्तीस नंबर से कम आने की वजह से यहाँ पे दोस्तों इसका बैक लगा है, यानी कि पॉलिटिकल साइंस के फर्स्ट सेमेस्टर में इसका क्या हुआ है, बैक लगा है। तो इस बात को याद रखिएगा दोस्तों कि अगर आपका किसी दो सब्जेक्ट के अंदर दोनों सेमेस्टर में पासिंग नंबर आता है और किसी एक सब्जेक्ट के अंदर अगर आपका पासिंग नंबर नहीं आता है तो उस कंडीशन में दोस्तों उस सेमेस्टर में आपका बैक लग जाएगा।
दोस्तों अगर आपको बी एग्जाम में पास होना है तो बस आपको एक बात याद रखना होगा कि अगर आपका 100 नंबर का पेपर होता है तो आपको पास होने के लिए 100 में से 36 नंबर लाना होगा। अगर आपका 75 नंबर का पेपर होता है तो आपको पास होने के लिए 75 में 27 नंबर लाना होगा। और अगर आपका 50 नंबर का पेपर होता है तो आपको पास होने के लिए 50 में से 18 नंबर लाना होगा। यानी कि आपका जितने भी नंबर का पेपर होता है आपको उतने नंबर का छत्तीस परसेंट नंबर लाना होगा। अगर आप इस बात को याद रखेंगे और इस बात को याद रख के नंबर लाएंगे तो बी एग्जाम में कभी फेल नहीं होंगे। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ कि इस वीडियो से आपको बहुत कुछ सीखने को मिला होगा। अगर वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और कमेंट करके बताइए कि आपको नेक्स्ट वीडियो किस टॉपिक ऊपर चाहिए। थैंक यू दोस्तों।